कल मैंने adsterra में आपको 1800 डॉलर जो है विड्रा भी करवा के दिखाया था और यहाँ पे देखें कि अभी मेरे छियासठ डॉलर है, ये 24 घंटे का मेरा ये स्टेटस आपको शो हो रहा है।
रुको जरा, सबर करो।
अगर आपने ये वाला पार्ट नहीं देखा है तो अभी जाके देख लें, इसमें मैंने विड्रा लेके दिखाया था आपको। अगर आप भी इतनी अर्निंग करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपने कोई भी पार्ट मिस किया या स्किप किया तो मैं उसका जिम्मेदार नहीं हूँगा, क्योंकि ये कोड पेस्ट करना है। अगर थोड़ा सा भी आपने गलत पेस्ट कर दिया तो आपका जो ऐड है शो नहीं होगा। पहले मैं जाके दिखा देता हूं कि हमने ऐड कौन सा लगाना है। तो मैं ये दो पोस्ट मैं ये ओपन करूंगा, इसमें मैंने अभी लगाना है ये पहले वाले में, और यहाँ पे ये दूसरे वाला जो पोस्ट है इसमें मैंने लगाया हुआ है। तो यहाँ पे मैं पहले दूसरे वाला खोलता हूँ, इसमें मैंने जो लगाया हुआ है पहले वो वाला दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखें कि ये जो ऐड है ये अभी ये मैंने पहले से लगाया हुआ है, इसमें जो है मेरी वीडियो चलेगी और इसी तरह ऐड चलेंगे जिस तरह यूट्यूब पे आपके फर्स्ट पे ऐड चलता है और एंड पे चलता है, मिड रोल, ये सारे जो ऐड है आपके इस वीडियो में चलेंगे और चलेगा भी adsterra का ऐड। और जिसमें मैंने नहीं लगाया वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आके तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने अभी लगाना है ऐड, ठीक है। ये फाइल डाउनलोड के ऊपर लगाना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ कि इसको क्लोज करके तो अभी मैं अपने पीसी के अंदर आ चुका हूँ। तो यहाँ पे जो ऐड कोड लिखा है इसको आपने ओपन करना है और यहाँ पे ये वाला जो कोड है ये आपने कॉपी करके तो वहाँ पे पेस्ट करना है। तो ये आपको कोड कहाँ से मिलेगा, आपने मेरे चैनल पर आना है। चैनल पर आने के बाद आपको ये चार आइकन नजर आ रहे हैं, इस पे आपने क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको ये वाली जो पोस्ट है आपके सामने आ जाएगी। अगर आपके सामने ये वाली पोस्ट ना आए तो आपने यहाँ पे सर्च पे क्लिक करना है। यहाँ पे अगर आपके सामने ऐड शो हो तो आपने उसको क्लोज कर देना है। यहाँ पे आके आपने लिखना है adsterra ad setup, ठीक है। यहाँ पे आके आपने यहाँ पे लिखना है। यहाँ पे अभी ऐड शो हो रहा है तो यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे देखें कि मैंने ये लिखा है। लिखने के बाद यहाँ पे सर्च पे क्लिक करूंगा तो ये पोस्ट जो आपके सामने आ जाएगी, इस पे आपने क्लिक करना है। इसको ओपन करने के बाद आपने क्या करना है कि सबसे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे देखें कि adsterra video ads setup, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद अगर आपसे पासवर्ड मांगे तो आपने ये वाला डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो आपके सामने कुछ इस तरह की फाइल आएगी। इसको आपने क्या करना है कि राइट क्लिक करके तो यहाँ पे क्लिक करना है एक्सट्रैक्ट हेयर। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये दो और ये वाली एक, ये तीन आपके सामने फाइल आएगी। ये जो है नोटपैड प्लस प्लस जो है इसको आपने इंस्टॉल कर लेना है। इस पे डबल क्लिक करके तो यहाँ पे मैं ओके और नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे करता रहूँगा और यहाँ पे ये देखें कि इंस्टॉल हो चुका है। तो फिनिश पे आपने क्लिक करना है, ये ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपने इसको कर देना है कंट्रोल ए और यहाँ पे आपने इसको कर देना बैक, ठीक है। बैक करने के बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पे इसको सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के बाद आपने इसको क्लोज़ कर देना है, ठीक है। इसको जब आप क्लोज़ करेंगे तो आपके सामने ये वाला जो फोल्डर है इसको आपने ओपन करना है अपने डेस्कटॉप पे। तो ये प्लस प्लस जो है आपने इसको डाउनलोड जो आपने किया था ये वही वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि यहाँ पे एक New का जो है ऑप्शन है, इसको New पे आपने क्लिक करना है और पीछे वाला जो है आपने क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ करने के बाद आपने वही फोल्डर में आ जाना है जिसमें आपने ये तीन या आपने डाउनलोड किए होंगे। यहाँ पे जो ऐड कोड वाली है इस पे आपने राइट क्लिक करके तो यहाँ पे एडिट, यहाँ पे नोटपैड पे आपने करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी क्लिक करता हूँ, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक कोड आ जाएगा। इसको आपने क्या करना है कि आपने एडिट करना है। तो यहाँ पे देखें कि आपने सिर्फ इतना जो है एडिट करना है, ये वीडियो डॉट एम पी फोर यहाँ पे ध्यान से एक दफ़ा देख लें, इसको हमने एडिट करना है। आपने जो तीन फाइल डाउनलोड की थी मेरी वेबसाइट से, तो वो उसमें आपको ये वाली फाइल भी मिलेगी। इसको आपने राइट क्लिक करके तो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इसमें जो कोड है इसको आपने कॉपी करके तो यहाँ पे पेस्ट कर देना है ऊपर। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे जो लिंक का एंड पे आपने क्या करना है कि एक आईडी पेस्ट करनी है। तो मैं अभी गूगल ड्राइव पे जाता हूँ। यहाँ पे आपने क्या करना है कि यहाँ पे देख सकते हैं आपको नौ डॉट्स वगैरह नज़र आ रहे हैं, इस पे आपने क्लिक करना है, ड्राइव पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपने साइन अप करने के बाद आपने माई ड्राइव पे आ जाना है। आपने इसमें एक वीडियो अपलोड करनी है, तो आपने जौन सी भी पोस्ट के अंदर लगानी है वीडियो, तो आपने क्या करना है कि कंप्यूटर में जाना है। अपने कंप्यूटर में जाने के बाद आपने एक फ़ोल्डर इस तरह का बना के New बनाने के बाद यहाँ पे आपने इसको ओपन करना है। इसके अंदर आपने एक वीडियो जो है आपने यहाँ पे पेस्ट कर देनी है, जो सी भी आपने वीडियो लगानी है। तो यहाँ पे मैं बैक जाता हूँ, ये वाली जो फाइल है हमने वहाँ पे अपलोड करनी है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे New पे जाना है आपने और यहाँ पे यहाँ पे लिख फोल्डर अपलोड पे आपने क्लिक करना है। फोल्डर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने वो वाला फोल्डर सेलेक्ट करना है जो कि आपने वीडियो अपलोड करनी है। यहाँ पे मैंने ये वाला ही लिखा था, तो यहाँ पे आप देख भी सकते हैं एक दफ़ा, ये देखें कि ये वही फोल्डर है, ठीक है। तो मैं इसको क्या करूँगा कि यहाँ पे अपलोड पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे अपलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। फिर आपकी जब अपलोड हो जाए तो इसको आपने डबल क्लिक करना है। इसको डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने राइट क्लिक करना है और आपने प्रीव्यू पे आपने क्लिक करना है। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने ये वीडियो ओपन हो जाएगी। तो मैं इसको अभी स्टॉप कर देता हूँ। यहाँ पे आपने ये थ्री डॉट जो आपको नज़र आ रहे हैं इस पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ओपन इन New विंडो इसको आपने ओपन करना है। इसको जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपने क्या करना है कि ये वाली जो आईडी है ना आपने इसको कॉपी करना है। यहाँ पे आप देख लें एक दफ़ा, यहाँ पे व्यू के पीछे जो है एक स्लैश आ रहा है और यहाँ पे पीछे जो आईडी इतनी है आपने इसको कॉपी कर लेना है, ठीक है। ये डी से आगे और व्यू से पीछे, इसको आपने क्या करना है कि इसको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे जो वीडियो डॉट एम पी है इसमें आके मैंने पेस्ट कर देना है। इसमें जब हम जब मैं पेस्ट करूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा जो कोड है रेडी हो चुका है। अभी हमने ये जो सारा कोड है इसको हमने कॉपी करना है। अगर आप पीसी पे काम करते हैं तो कंट्रोल ए प्रेस करके तो आपने इसको कॉपी कर लेना है कंट्रोल सी से। तो यहाँ पे मैं अभी यहाँ पे आपके सामने ही इसको कॉपी करता हूँ। यहाँ पे मैंने कंट्रोल ए किया और यहाँ पे कॉपी कर लिया है। कॉपी करने के बाद यहाँ पे ये वाला जो कोड है, अगर आप मोबाइल पे काम कर रहे हैं तो आपने इस पे जो इस तरह यहाँ पे देख सकते हैं कि कॉपी कर लेना है, कॉपी का ऑप्शन आएगा। अभी मैं वो वाली पोस्ट में जाऊंगा जिसमें मैंने ये ऐड लगाना है। फ़र्ज़ करें कि मैं अभी इसको क्लोज़ कर देता हूँ और यहाँ पे देखें कि मैं ये वाली पोस्ट में लगाना चाहता हूँ। तो अभी इसमें कोई ऐड वगैरह नहीं है, मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया भी था। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा। इस पोस्ट को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपने क्या करना है कि सबसे नीचे आ जाना है। आपने जिधर भी लगाना है वहाँ पे आपने क्या करना है कि यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे पाँच स्पेस देनी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ऊपर जाने के बाद यहाँ पे नीचे नीचे और यहाँ पे ये एक दफ़ा आने के बाद यहाँ पे आपने ये ऊपर जो शोर है इसमें आपने ये दरमियान वाला जो है आपने दरमियान में कर देना है। ये दरमियान में आ चुका है। यहाँ पे आपने प्रेस करना है एक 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 एक, काफ़ी दफ़ा आपने पेस्ट कर देना है। यहाँ पे एक एक आपने लिख दिया जब, तो आपने क्या करना है कि वहाँ पे आपको पेंसिल का निशान आपको नज़र आ रहा है, इस पे आपने क्लिक करना है, एच टी एम एल में आपने कन्वर्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपने फाइंड करना है, ठीक है। अभी फाइंड पे आपने किस तरह क्लिक करना है, कंट्रोल एफ आपने करना है अगर आप पीसी पे काम कर रहे हो। अगर आप मोबाइल पे काम कर रहे हो तो आपने यहाँ पे थ्री डॉट वगैरह नज़र आ रहे हैं, तो यहाँ पे फाइंड पे आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपने लिखना है आके एक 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 जो आपने लिखा था, ठीक है। तो यहाँ पे आ चुका है, इसको आपने डबल क्लिक करके तो इसको आपने सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप मोबाइल पे काम करते हैं तो आपने इस पे इतना ही सिलेक्ट कर लेना है जितने ये एक एक लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे आपने इसको पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आपने क्या करना है कि अपडेट पे क्लिक कर देना है। अपडेट के बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पे बैक चला जाना है। बैक जाने के बाद यहाँ पे आपने इसको ओपन करके एक दफ़ा देख लेना है दो मिनट के बाद। मैं अभी वेट नहीं करूँगा इसलिए क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ। इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपने क्या करना है कि सबसे नीचे आ जाना है जहाँ पे आपने कोड लगाया है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसको मैं बड़ा करता हूँ। बड़ा करने के बाद मैंने अभी फिर से छोटा इसलिए स्क्रीन कर दिया क्योंकि आपको सही से नज़र आ जाए। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ओपन पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे प्ले पे, यहाँ पे देखें कि ऐड चलना शुरू हो चुका है, ठीक है। ये नौ सेकंड चलेगा फिर हमारी वीडियो भी स्टार्ट हो जाएगी। तो इसको मैं अभी क्लोज़ कर देता हूँ। इससे आप अच्छी खासी जो अर्निंग कर सकते हैं। मैं इस ऐड से भी काफ़ी ज़्यादा अर्निंग कर रहा हूँ। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thanks for watching.